Hello everyone, welcome to RARA. दोस्तों, आज मैं रोज़ाना के लिए मेकअप लुक दिखाने वाली हूँ और ये जो मेकअप मैंने इस वक्त किया हुआ है, इस पर मैंने ऑक्सीडाइज झुमकी पहनी है और बहुत ही सिंपल सा मेकअप है। ये one brand makeup product use किए हैं मैंने लैक्मे के और बहुत ही सिंपल और अफोर्डेबल प्रोडक्ट हैं ये। तो इनसे आप रोज़ाना का ये bridal makeup कर सकती हैं या फिर नॉन ब्राइडल भी कर सकती हैं और ये बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है। तो सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ Lakme peach milk soft cream और ये जो सॉफ्ट क्रीम मैं ले रही हूँ ये फोर्टी रुपीज़ की ही आती है, ट्वेंटी फाइव ग्राम, और ये प्राइमर मॉइस्चराइज़र दोनों का काम करती है और काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और फेस और नेक पर इसे अच्छे तरीके से लगाएं। उसके बाद मैं लैक्मे की nine to five C C colour transform cream ले रही हूँ जो कि ज़ीरो वन बेज मेरा कलर है। S P F thirty P A plus plus के साथ आती है ये और स्किन को कंसील कर, करती है, ब्राइट करती है, इवन स्किन टोन देती है, मॉइस्चराइज करती है, प्रोटेक्ट करती है, फ्रेशनेस देती है। और ये वाइट बेस है लेकिन FOUNDATION लुक में बदल जाती है। अब इसको सेट करने के लिए मैं ले रही हूँ लैक्मे का ही ये सिंपल सा Compact जो कि रेडियंस Compact है, नेचुरल कोरल मेरा कलर है और ये डेढ़ सौ रुपये का आता है, बट इस पर भी डिस्काउंट आता रहता है। इससे बहुत ही अच्छे से दो से तीन कोट में अच्छे से सेट हो जाता है ये सीसी क्रीम। उसके बाद मैं लैक्मे की आईब्रो पेंसिल से ब्राउज़ को फिल कर रही हूँ। ये साठ रुपए की आती है और ये बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है। आपको ये सारे प्रोडक्ट नायका पर मिल जाएंगे क्योंकि वहाँ पर लैक्मे पे थर्टी टू फिफ्टी परसेंट तक ऑफ चलता रहता है। और मैंने इसे क्यूटिप से स्मज कर लिया। अब मैं लैक्मे नाइन टू फाइव का ये जो आई शेडो पैलेट है, इसका डेजर्ट रोज़ पैलेट लिया है मैंने और इसका पिंक शेड मैं ब्रश की सहायता से अप्लाई कर रही हूँ और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट पिंक कलर है ये। मैं सिर्फ पिंक कलर को बेस के तरीके से यूज़ कर रही हूँ और, और कोई आई शेडो यूज़ नहीं करूँगी, सिर्फ एक कलर यूज़ कर रही हूँ। नेचुरल लुक देख सकते हैं पास से कितना ज़्यादा ये प्यारा लग रहा है और दिन के लिए ये काफ़ी अच्छा लुक है। और अब मैं ले रही हूँ लैक्मे का काजल जो कि बहुत ही अफोर्डेबल है। ये सेवेंटी फाइव रुपीज़ का काजल आता है लैक्मे का, लेकिन इस पर भी आपको twenty to thirty rupees off मिल जाएंगे। और इससे दो से तीन कोट अप्लाई करने पे थिक काजल का लुक जो है वो बन जाता है। और अगर टीनेजर चाहें तो वो भी इस मेकअप लुक को कर सकते हैं, अगर आपको कहीं जाना है डे टाइम के समय या ऑफिस गोइंग के लिए भी ये मेकअप बहुत ही ईजी है। और मैं इस आई शेडो पैलेट का ये पिंक शेड और गोल्डन शेड को मिक्स करके लोअर लैश लाइन पर सेट कर रही हूँ, जिससे कि मेरा काजल ना फैले। और ये आप देख लीजिए काजल अच्छे से अप्लाई हो गया है। अब मैं लैक्मे आइकॉनिक Mascara से अपनी पलकों को कर्ल कर रही हूँ क्योंकि ये कर्लिंग Mascara है। और उसके बाद Eyeliner लगा रही हूँ Lakme insta liner, water resistant liner है ये। और लैक्मे का लाइनर एक सौ बीस रुपये का आ जाता है और Mascara three fifty rupees का है, लेकिन इस पर काफ़ी अच्छा डिस्काउंट मिल जाता है। तो ये सारे जो मेकअप प्रोडक्ट हैं ये काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में मैंने आपको सजेस्ट किए हैं। और अगर आप चाहें रोज़ाना के लिए तो आई शेडो ना भी लगाएं तब भी चलेगा। और अगर बहुत ज़्यादा आपको Blush पसंद है तो मेरे पास लैक्मे का Blush है, ये करीना कपूर कलेक्शन वाला चीक Contour स्टिक है ये, और इससे मैं ब्रश की सहायता से मैंने पिंक Blush अप्लाई किया है। आप चाहें तो कोई Lipstic भी इसके बजाय यूज़ कर सकती हैं। और उसको अप्लाई करने के बाद में अब मैं ले रही हूँ Lipstic, और ये इनरिच लिप क्रेयॉन है लैक्मे का, और ये शेड है बेरी रेड ज़ीरो वन। ये वन एटी फाइव रुपीज़ की आती है और बहुत ही डार्क रेड शेड है ये इस रेंज का। आप देख सकते हैं इसके दो कोट मैंने लगाए हैं और मेरा मेकअप कंप्लीट हो गया है। बस मैं अप्लाई करने वाली हूँ सिंदूर। अगर आप मैरिड हैं तो आप ये लैक्मे का ज्वेल सिंदूर जो है, जो कि रेड शेड है, ये अप्लाई कर सकते हो। और ये बिल्कुल ऑक्सीडाइज नहीं होता, ये एकदम चटक लाल रंग है। और उसके बाद मैं अप्लाई करने वाली हूँ बिंदी। तो ये मेकअप लुक एवरी डे के लिए बहुत ही simple and easy and affordable ready हो गया है। लेकिन अगर आप पोनी करना चाहें तो भी अच्छा लगेगा, और बाल खोल करके तो गर्मी में कोई नहीं रहता है, बट लेकिन अगर आप बन करना चाहें, बन बनाना चाहें तो भी बना सकते हैं। और ऑक्सीडाइज ज्वेलरी बहुत अच्छी लगती है, तो मैंने यहाँ पर ये ऑक्सीडाइज झुमकी पहनी है और इन्हें मैंने एक ज्वेलरी हॉल में शेयर किया था, आप मेरे चैनल पर चेक कर लीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये simple makeup tutorial अच्छा लगा है। यदि पसंद आया है तो मुझे फॉलो ज़रूर करें Instagram और Facebook पर। Thank you so much दोस्तों, और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा एंड बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें और मेरे अनदर मेकअप लुक देख सकते हैं।